आज मैं आपका सारा डाउट किलियर कर दूँ है कि आपको HDHMR बोड में अलमारी बनवानी चाहिए या नहीं पहले मैं आपको इसकी Full Firm बता दूँ है इसकी Full Firm है High Density High Monster Registence अब यह देखे यह जो हमने अलमारी बनाई है यह हमने 8-10 के साइज में अलमारी बनाई है और इसकी जो आप गहराई बनाएंगे गहराई इसकी आपको पोने 24 के साइज में लेके चलनी है क्योंकि अगर आप इससे कम करेंगे तो वेश्टेज ही जानी है और मैं आपको यह बता दूँ इसमें डीमक कीड़ा सीलन की जल्दी से कोई सिकात नहीं आती है नोर्मक प्लाई बोर्ड के मुकावले उससे दूगने चलता है मान लीजिए अगर वो 25 साल की उसकी वारंटी आती है चलने की तो यह करीब उससे जादे ही चलेगा और आपको मैं यह बता दूँ कि आपको कौन सा बोर्ड कहां पर लगाना है देखे सबसे पहले माँ आपको बैक साइड में बता दूँ बैक साइड में जो आप बोर्ड लगाएंगे वो आप 12 mm यानि के आदा इंची का लगाएंगे इसके लिए आप यह जैसे टू साइड लेमिनेट है इसके लिए आप यह तो टू साइड यूज कर सकते हैं लेकिन वन साइड आपको लेना ही लेना जो आप अंदर की साइड लगाएंगे इसके बाद में आपको पाटिसन और सैल्फ के लिए जूर्ड पढ़ती है तो यहाँ पर आप 18 mm यानि के पोनींची का बोर्ड यूज करेंगे यहाँ पर आपको डवल साइड लेमिनेट बोर्ड यूज करना है उसके बाद में आपको दर्वाजों की जूर्ड पढ़ती है यानि के डूर की वहाँ पर आपको विदाउट लेमिनेट का बोर्ड यूज करना जैसे कि देखें यह है यह बिल्गुल कोरा पीस है ना तो आपको इधर लेमिनेट है ना इधर है यह कोरा इसलिए यूज करना क्योंकि हमको इस पर जो माईका लगानी है दोनों साइड एक साथ लगाकर चलनी है अगर हम एक साइड लेमिनेट वाला ले लेते हैं और दूसरी साइड पर हम माईका लगाते हैं तो इसमें थोड़ा माईका के लगाने के विज़े से थोड़ा मोस्चर बनता है तो इसकी बैंड होने क्या संका रहती है तो इसलिए हमेशा फ्रेंट वाले डूर पर माईका दोनों पर साथ लगनी चाहिए इससे दरवाजा बैंड नहीं होता और यह अब अलमारी गुरुप वाली है इसमें हमने लोंग लेंद के कब्ज लगाए हैं तो यहाँ पर हम जो गुरुप की पट्टी लगाएंगे इसी HD बोर्ड के हम यह 6 mm की पट्टी लगाएंगे यह आपको वन साइड ले लेनी है यह आप इसको इस तरह से लगा देंगे तो जो कोरा वाला हिस्सा विदाउट वाला वो नीचे से लजाए कलर वाला उपर आ जाएगा अगर हम यहाँ पर मार्जन या रिकोन मार्जन लगाते हैं तो अलग दिखेगे अब यह सेम दिख रही है और अब मैं आपको इसके पिलाई बोर्ड और इस HD बोर्ड में थोड़ा सा डिफरेंट और बता देता हूँ एक डिफरेंट तो इसमें यह है अगर आप इसमें कहीं भी इसकी थीकनेस चेक करोगे तो आपको एक कोने से लेकर चारो कोने और सेंटर में बरावर थीकनेस मिलेगी यानि के 18 mm की पूरी थीकनेस मिलेगी और अगर आप इसमें कहीं भी screw लगाओगे तो फिरी नहीं जाएगा बिल्कुल tight जाएगा तो इसलिए अगर आप जितने भी इसमें screw लगाओगे आपका मजबूती से काम होगा और इसमें एक benefit यह भी है इसका piece आप किसी भी angle से use कर सकते हो क्योंकि यह same side same ही है आप इसको ऐसे या से किसी यानिके इसमें besties भी आपकी कम जाएगी आप इसको किसी भी तरीके से use कर सकते हो जैसे की board में होता कि अगर उसमें गुट के इस तरह से डले हैं कि यह लंबा हो यह देखें इस तरह का hell button है और यह आपको लगाना कैसा है जो इसमें आपको दो screw लगाने आपको यह side से लगाने और one screw वाला आपको उपर लगाना क्योंकि उपर का तो यह अगर आप screw नहीं भी लगाऊगे तो भी काम चल जागा तो एक screw इसलिए कि बस यह लग जाए और यह हिले ना अगर आपके मन में कोई confusion है या मैं कुछ बताना भूल गया हूँ तो आप मुझसे नीचे comment करके boost सकते हैं आपको reply तुरंत मिलेगा और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को subscribe करें और notification bell पर जाकर आल पर किलिक करें जिससे मेरे आने वाली वीडियो की notification आपको म मिलतर है